एजियोट्रॉपिक मिक्सचर के बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है colligative property. Colligative property क्या होती है? The property of the solution which depend on the number of solute particle, not on the nature of solute particle, ठीक है ना, उन्हें हम colligative property बोलते हैं, ठीक है। इसको समझने के लिए हम ऐसे समझते हैं कि हमारे पास एक बीकर है और उस बीकर के अंदर वाटर है, और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट हम सब जानते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है या थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन होता है, राइट। अब यदि हमने क्या है उसके अंदर कुछ सॉल्यूट ऐड कर दिया तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है ना वो बढ़ जाता है और उसका फ्रीजिंग पॉइंट घट जाता है और उसका vapour presssure भी घट जाता है। जब वाटर के अंदर क्या है सॉल्यूट ऐड करने से उसकी कुछ प्रॉपर्टीज जैसे कि उसके vapour presssure में, उसके बॉइलिंग पॉइंट में और फ्रीजिंग पॉइंट में चेंज आ रहा है, ठीक है ना। तो इन प्रॉपर्टीज़ को हम बोलते हैं colligative property, क्योंकि ये प्रॉपर्टी जो सॉल्यूशन की है, ठीक है, ये किसके डालने से, सॉल्यूट में सॉल्वेंट डालने से चेंज हो रही है, ठीक है। तो सॉल्यूट, जितना मैं सॉल्यूट डालूंगा, यानी नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल, जितना मैं सॉल्यूट उसके अंदर डालता रहूँगा उतना ही इन प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू में चेंज आएगा। तो इसलिए इनको क्या बोला जाता है, colligative properties, ठीक है। अब हमारी colligative प्रॉपर्टी फोर होती हैं। पहला relative lowering of vapour pressure, यानी vapour presssure का घट जाना। vapour presssure कैसे घटेगा? जब हम किसी सॉल्वेंट में क्या डालेंगे, सॉल्यूट डालेंगे, ठीक है। और elevation of boiling point, boiling point का बढ़ जाना, depression in freezing point, freezing point का घट जाना, और, अ, फोर्थ हो रहा है हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। तो हमारी colligative properties वो प्रॉपर्टी होती हैं किसी भी सॉल्यूशन की जो क्या है नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पर डिपेंड करती हैं, कि जितना ज़्यादा सॉल्यूट पार्टिकल उसके अंदर होगा, जितना ज़्यादा उनका नंबर होगा, ठीक है, उतना ही ज़्यादा हमारी उन colligative properties की वैल्यू पर क्या पड़ेगा, फ़र्क पड़ेगा, राइट। <clears throat> अब इसके अंदर पहली colligative property है relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure क्या है? जब भी आप कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट और नॉन इलेक्ट्रोलाइट, नॉन वोलेटाइल होना चाहिए, नॉन इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूट होना चाहिए। अभी हम नॉन इलेक्ट्रोलाइट की बात कर रहे हैं, ठीक है। हम किसी प्योर सॉल्वेंट में ऐड करते हैं, यानी हम वाटर के अंदर ऐड कर रहे हैं, मान लीजिए शुगर ऐड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो vapour pressure of pure solvent decrease, तो हमारे, अ, प्योर सॉल्वेंट जो है, जो वाटर है, उसका vapour presssure घट जाएगा। vapour presssure का मतलब उसकी वेपर में जाने की टेंडेंसी घट जाएगी। जब वेपर कम जाएंगी तो कम प्रेशर एग्जर्ट करेंगे, तो vapour presssure कम आएगा। तो इसको तो बोलते हैं लोअरिंग ऑफ vapour presssure, क्योंकि क्या है, पहले vapour presssure ज़्यादा था, फिर वो शुगर ऐड डाल, शुगर डालने से उसका vapour presssure क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। जब vapour presssure उसका डिक्रीज हो गया तो उसको बोलते हैं लोअरिंग ऑफ vapour presssure या लोअरिंग इन vapour presssure, ठीक है। यदि इस लोअरिंग को, यदि इस लोअरिंग को हम वेप प्योर सॉल्वेंट के vapour presssure से डिवाइड कर दें तो उसे बोलते हैं RLVP, यानी relative lowering in vapour pressure. अब एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास एक बीकर है <clears throat> और उस बीकर में भरा हुआ है वाटर, तो वाटर हमारा हो गया प्योर सॉल्वेंट, तो प्योर सॉल्वेंट का जो vapour presssure होगा वो पी नॉट वन होगा, ठीक है। अब आपने क्या काम किया, उसके अंदर शुगर ऐड कर दिया, तो वो मेरा सॉल्यूशन बन गया। अब जो सॉल्यूशन का vapour presssure होगा वो आएगा हमारा पी वन। तो लोवरिंग कितने की हुई, यानी पहले vapour presssure मेरा कैसा था, ज़्यादा, शुगर ऐड करने से vapour presssure कैसा हो गया, कम, तो लोवरिंग कितने की आई, पी नॉट, ज़्यादा में से कम को घटा दो। जब मैं ज़्यादा में से और कम को घटा दूँगा तो मेरा P naught one minus P one, ये आ गई हमारे पास लोवरिंग। अब इस लोवरिंग को यदि किससे डिवाइड कर दिया जाए, पी नॉट वन से, ठीक है ना, यानी P naught one minus P one, P one को पी नॉट वन से डिवाइड कर दिया जाए तो उसे बोलते हैं रिलेटिव लोवरिंग। आ रहा है कि हमारा प्योर सॉल्वेंट के रिलेटिव वो कितना कम हुआ, ठीक है, उसे बोलते हैं relative lowering in vapour pressure, ठीक है। अब क्या होता है, RLVP का एक फार्मूला होता है। फार्मूला कैसे जनरेट करते हैं, तो हम सबसे पहले क्या है, राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेंगे, राउल्ट्स लॉ को अप्लाई करेंगे कि भाई जब we know that from Raoult's law the vapour pressure of the solution क्या हो जाएगा, P one equal to P one directly proportional to X one, यानी P one equal to P naught one X one, ठीक है ना। ये हो गया हमारा राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग, यानी जो पार्शियल प्रेशर है ऑफ द सॉल्यूशन का है वो उसके मोल फ्रैक्शन के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अब होता क्या है, <clears throat> तो reduction in vapour pressure, reduction in vapour pressure हमने पहले ही बताया कि ये जो हमारा डेल्टा पी वन है तो ये हमारी लोवरिंग आई है, लोवरिंग मतलब P naught one minus P one, ठीक है ना। तो ये आया हमारी लोवरिंग। मुझे पहले से ही पता है कि पी वन की वैल्यू मैं अभी पीछे पड़ गया हूँ राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग, पी वन की वैल्यू है P naught one X one, मैंने delta P one equal to क्या कर दिया, पी वन के स्थान पर रख दिया P naught one X one, तो P naught one minus P naught one X one हो गया। यहाँ से क्या है, जो हमारा <clears throat> पी नॉट वन है मैं उसको कॉमन ले लूँगा और डेल्टा पी वन हो जाएगा पी नॉट वन और one minus X one. One minus X one जो होता है वो एक्स टू के बराबर होता है, ये मोल फ्रैक्शन में मैंने पढ़ाया था, ठीक है। X one plus X two बराबर वन होता है, तो यदि वन माइनस एक्स वन लिखा हुआ है तो वो एक्स टू के बराबर होगा। और डेल्टा पी वन मेरा कितना है, P naught one minus P one, यहाँ से मैं पी नॉट वन को इसके नीचे ले आऊँगा तो delta P one upon P naught one equal to क्या हो जाएगा मेरा एक्स टू, और इसकी जिस स्थान पर रख दूँगा P naught one minus P one, तो P naught one minus P one upon P naught one, वो हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, एक्स टू के। मतलब इससे ये पता चला जो RLVP है, <clears throat> क्योंकि इतने पार्ट को मैं RLVP बोल रहा हूँ, ठीक है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है number of moles of the solute के, मोल या मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, यानी जितना सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन ज़्यादा होगा, ठीक है ना, उतना ही क्या है रिलेटिव लोवरिंग ज़्यादा होगी। मतलब RLVP जो है वो सॉल्यूट के पार्टिकल के नंबर पर डिपेंड करती है, राइट।
अब क्या है इसके अंदर, अब मुझे पता है कि यदि मुझे एक्स टू निकालना है, एक्स टू मतलब मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट निकालना है, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट कैसे निकलता है कि moles of solute upon moles of solution moles of solvent plus moles of solute आ रहा है। तो क्या करेंगे, यदि हमारे पास क्या है एन वन तो बहुत ज़्यादा है और एन टू बहुत कम है, ये कब होगा, केवल डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए। तो डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए आप क्या करेंगे, एन वन नीचे जो एन टू टर्म है उसको नेगलेक्ट कर देंगे, तो हम एक्स टू के स्थान पर N two upon N one लिख सकते हैं। तो P naught one minus P one upon P naught one हमारा हो जाएगा N two upon N one. अब यहाँ से एन टू की वैल्यू होती है W two upon M two, यानी किसी सबस्टांस के मोल निकाल ले हो कंपोनेंट टू के मोल, तो कंपोनेंट टू का मास और कंपोनेंट टू का मोलर मास, या सॉल्यूट का मास अपॉन सॉल्यूट सॉल्यूट का molar mass, N one solvent का मास अपॉन सॉल्वेंट का मोलर मास, और ये हमारा एक फार्मूला आ गया। ये जो फार्मूला है, ठीक है, ये हमारा निकलवाएगा, मोलर मास भी निकलवा सकता है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकलवा सकता है, या फिर क्या है vapour pressure of solution भी हम इससे कैलकुलेट। तो ये फार्मूला इस फार्मूले से बिल्कुल क्लियर हो जाता है, यानी अबव फार्मूला या above expression it is clear that the relative lowering of vapour pressure is equal to the mole fraction of the solute. यहाँ पे इन सारे जो ये सिंबल है पता होना चाहिए। पी नॉट वन मेरा vapour presssure है प्योर सॉल्वेंट का, P one vapour pressure solution का है, W two mass of solute है, W one mass of solvent है, M two mass of solute है और M one mass of solvent है, राइट। और ये फार्मूला आ गया हमारा RLVP का, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इससे हम काफ़ी न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं।